नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkari Today News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि October 2023 के महीने में आ चुकी है बम्पर भर्तियां। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे October 2023 की सात नई सरकारी नौकरी के बारे में जिनके फॉर्म निकल चुके हैं और आवेदन शुरू हो चुके हैं। जी हां दोस्तों, अगर अभी तक आपने अप्लाई नहीं किया है तो आज ही अप्लाई कीजिएगा। 31 October से पहले आपको आवेदन करना है। कक्षा दसवीं पास से लेकर के बारहवीं पास, ग्रेजुएट पास, आईटीआई पास सभी अभ्यर्थी जो हैं आवेदन करने योग्य हैं, आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों ये जो भर्तियां निकाली गई है ये सात नई सरकारी नौकरियां हैं, यानी कि भारत के सभी अलग अलग सरकारी डिपार्टमेंट से ये भर्ती निकाली गई है। जैसा कि आप देख सकते हैं, भारतीय डाक विभाग यानी कि पोस्ट ऑफिस डिपार्टमेंट से भर्ती है, रेलवे की तरफ से भर्ती है, समाज कल्याण की तरफ से है, अलग अलग सरकारी विभागों की तरफ से भर्तियां निकाली गई हैं। लगभग पिचहत्तर हजार पदों पर यह भर्ती है। तो आवेदन करने का प्रोसेस क्या रहेगा, संपूर्ण जानकारी आपको देंगे, चयन प्रक्रिया क्या रहेगी, कौन कौन से पदों पर भर्ती है, सारी जानकारी पाने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। रोजाना इसी प्रकार सरकारी भर्तियों की जानकारी सबसे पहले पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाइएगा और वीडियो को ज़्यादा लाइक कीजिएगा। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं October भर्ती 2023 के बारे में। दोस्तों अगर आपका केवल एकमात्र सपना है सरकारी नौकरी पाने का, वो भी इस साल 2023 के अंत तक, तो दोस्तों 100% आप जो है एक सरकारी नौकरी पा सकते हैं केवल आज के इस वीडियो के माध्यम से। अगर आपने ये पूरा वीडियो देख लिया तो आप ये सरकारी नौकरी पा सकते हैं, 99% आप जो है सरकारी नौकरी पा सकेंगे। दोस्तों ये जो भर्तियां निकाली गई है ऑल इंडिया की भर्तियां हैं। भारत के किसी भी राज्य या जिले में आप रहते हैं तो आप सभी अभ्यर्थी जो हैं आवेदन कर सकते हैं। मेल फीमेल, लड़के लड़कियां, महिला पुरुष, सभी अभ्यर्थियों के लिए भर्ती है। तो भर्तियों के लिए आवेदन जरूर कीजिएगा, बट उससे पहले वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए अन्य सभी जानकारी के लिए आपको सीधा ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलते हैं। दोस्तों हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो है Sarkari Today News dot com. यहाँ पर आपको सबसे पहले नई भर्तियों की जानकारी दी जाती है। आप चाहें तो दोस्तों इसे गूगल में सर्च कर सकते हैं। जैसे दोस्तों आप इसे गूगल में सर्च करेंगे आपको सबसे ऊपर सबसे पहले ये वेबसाइट मिल जाएगी। यहाँ पर आकर के आप भर्ती की जानकारी ले सकते हैं, अप्लाई भी कर सकते हैं। तो एक एक करके आपको भर्तियों की जानकारी देते हैं ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से। तो सबसे पहले नंबर की जो भर्ती है वो आपके सामने है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से आई नई भर्ती की। जी हाँ दोस्तों, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से आवेदन शुरू हो चुके हैं, ऑनलाइन आपसे आवेदन मांगे जा रहे हैं। ये जो भर्ती है ऑल इंडिया की भर्ती है, लगभग 60 पदों पर भर्ती है। और यहाँ पर जो पद है इनकम टैक्स इंस्पेक्टर के पद है, टैक्स असिस्टेंट के पद है, मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस के पद हैं। सिलेक्शन का प्रोसेस बिना एग्जाम के रहेगा, सीधी भर्ती के माध्यम से। वहीं सैलरी अठारह हज़ार से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये महीना आपको मिल रही है। एज लिमिट जो है अठारह से तीस साल रखी गई है और आयु सीमा में छूट भी है।
एप्लीकेशन फीस सभी के लिए फ्री है। वहीं क्वालिफिकेशन में टेंथ, ट्वेल्थ और एनी ग्रेजुएट पास कैंडिडेट जो हैं अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इसके आवेदन जो है ऑनलाइन शुरू हो चुके हैं एक अक्टूबर से और लास्ट डेट जो है पंद्रह अक्टूबर 2023 है। यहाँ से आपको क्लिक करना होगा। आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन आपके सामने आ चुका है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से जारी किया गया है नोटिफिकेशन। इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की पद पे वैकेंसी है, टैक्स असिस्टेंट की है, एमटीएस की वैकेंसी है। सैलरी कितनी मिल रही है, उम्र सीमा क्या होगी, सारी जानकारी है, योग्यता क्या होगी, क्वालिफिकेशन एक एक पद के अनुसार यहाँ पर संपूर्ण जानकारी दे रखी है। बाकी सभी जानकारी लेकर के आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं दूसरी नई भर्ती के बारे में जो कि पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट की तरफ से निकाली गई है, यानी कि पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट की तरफ से। दोस्तों इस साल 2023 की नई भर्ती है। यहाँ पर जो पद जारी किए गए हैं वो है क्लर्क के पद, जूनियर इंजीनियर के पद, नर्स के पद, लाइब्रेरियन के पद, कंप्यूटर ऑपरेटर के, केस वर्कर के, हेल्पर के, सिक्योरिटी गार्ड और ड्राइवर के पद, यानी कि अलग अलग पदों पर यह भर्ती है। आवेदन दोस्तों आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं, मल्टीपल जॉब से ऑल इंडिया की भर्ती है। एज लिमिट जो है अठारह से पैंतालीस साल है, आयु सीमा में छूट है। चयन प्रक्रिया में केवल आपका इंटरव्यू होगा, आपकी कोई भी परीक्षा नहीं होगी। सैलरी बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ रुपये महीना आपको मिल रही है। वहीं आवेदन शुल्क बिल्कुल फ्री है। योग्यता में कक्षा आठवीं, दसवीं, बारहवीं और स्नातक पास सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। इसके आवेदन जो है पंद्रह अक्टूबर से शुरू हो रहे हैं। माफ़ कीजिएगा, पंद्रह अक्टूबर इसकी लास्ट डेट है, यानी कि आवेदन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ से आप जो है नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। वहीं दोस्तों एक और नई भर्ती आ चुकी है, पोस्ट ऑफिस की भर्ती, जिसके बारे में हम बात करेंगे आज के इस वीडियो में। तो अगर आपका एक सपना है पोस्ट ऑफिस भारतीय डाक विभाग में चयन होने का, तो आप सभी के लिए बड़ी भर्ती आ रही है। जी हाँ दोस्तों, एमटीएस मल्टीटास्किंग स्टाफ के पद हैं, पोस्टमैन, मेल गार्ड, असिस्टेंट और क्लर्क की भर्ती है। ठीक है, आवेदन आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। चयन प्रक्रिया में केवल मेरिट के आधार पर आपका चयन होगा, ना तो आपकी परीक्षा होगी ना ही कोई आपका इंटरव्यू होगा, सीधी भर्ती है। सैलरी अठारह हज़ार से इक्यासी हज़ार रुपये महीना मिलेगी। उम्र सीमा जो है अठारह से पैंतालीस साल है, आयु सीमा में छूट भी है। एप्लीकेशन फीस जनरल ओबीसी के लिए सौ है, एस सी एस टी के लिए फ्री और पेमेंट सिर्फ आपको ऑनलाइन करना है। क्वालिफिकेशन में टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएट पास अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन पाँच अक्टूबर से छब्बीस अक्टूबर तक चलेंगे। यह लिंक अप्लाई करने का, यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं, ऑफिशियल वेबसाइट पर चेकआउट कर सकते हैं। सभी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी, ऑफिशियल नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, भर्ती की पूरी जानकारी ले सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं रेलवे की बड़ी भर्ती के बारे में। दोस्तों ईस्टर्न रेलवे की तरफ से आ चुकी है नई भर्ती। यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन हज़ार एक सौ पंद्रह पदों पर यह भर्ती निकाली गई, जिसमें अलग अलग ट्रेड में पद हैं, fitter, welder, machinist, blacksmith, carpenter, lineman, wireman, refrigerator, AC mechanic, electrician, काफ़ी सारे पद हैं। ठीक है, आवेदन आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। ऑल इंडिया की भर्ती है, मेल फीमेल सभी के लिए। वहीं चयन प्रक्रिया में केवल मेरिट के आधार पर आपका चयन होगा और ईस्टर्न रेलवे की जॉब लोकेशन है। एज लिमिट जो है पंद्रह से चौबीस साल रखी गई है, आयु सीमा में छूट है। एप्लीकेशन फीस जनरल ओबीसी के लिए सौ है, एससी एसटी पीडब्ल्यू और वुमेन्स के लिए फ्री है। पेमेंट आपको ऑनलाइन करना है। क्वालिफिकेशन में tenth, twelfth, ITI pass candidates apply कर सकते हैं। वहीं दोस्तों इसके आवेदन जो है सत्ताईस सितंबर से छब्बीस अक्टूबर तक चलेंगे। यह लिंक अप्लाई करने का, यहाँ से आप जो है नोटिफिकेशन को चेकआउट कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं।
नोटिफिकेशन में आपको भर्ती की पूरी जानकारी दे रखी है, इसे चेकआउट कीजिएगा। अप्लाई करने से पहले सारी जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है, तो अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं एक और बम्पर भर्ती की जो कि के एस एफ ई की तरफ से निकाली गई है। दोस्तों ये जो भर्ती है बिजनेस प्रमोटर के पदों पर भर्ती है, तीन हज़ार पदों पर यह भर्ती की सूचना जारी की गई। इसके आवेदन दोस्तों आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। सिलेक्शन का प्रोसेस केवल रिटन एग्जाम के द्वारा रहेगा। सैलरी पैंतालीस हज़ार से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ आपको मिल रही है। ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स मेल और फीमेल अप्लाई कर सकते हैं। वहीं दोस्तों एज लिमिट जो है बीस से पैंतालीस साल रखी गई है, आयु सीमा में छूट भी है। क्वालिफिकेशन में ट्वेल्थ पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। इसके आवेदन तेईस सितंबर से दस अक्टूबर तक चलेंगे। यह लिंक अप्लाई करने का नोटिफिकेशन के साथ, बाकी सभी जानकारी आप नोटिफिकेशन से ले सकते हैं और यहाँ से आप क्लिक करके ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं। तो आवेदन शुरू हो चुके हैं, आज ही आपको अप्लाई करना होगा, तो आवेदन शुरू हो चुके हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं एक और बड़ी भर्ती की। दोस्तों अगर आप यहाँ पर देख सकते हैं ई एस I C की भर्ती के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो काफ़ी अच्छा सुनहरा अवसर है, अप्लाई कीजिएगा। बहुत ही अच्छी जॉब निकाली गई है और आप देख सकते हैं employees state insurance corporation E S I C की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया। अलग अलग पदों पर भर्ती है, आप यहाँ पर पूरी लिस्ट चेकआउट कर सकते हैं। ऑडियोमीटर टेक्नीशियन के पद हैं, डेंटल मैकेनिक के हैं, ई सी जी टेक्नीशियन के हैं, जूनियर रेडियोग्राफर के हैं, जूनियर मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजिस्ट के पद हैं, मेडिकल रिकॉर्ड असिस्टेंट के पद हैं, ओटी असिस्टेंट के हैं, रेडियोग्राफर के पद हैं। कुल मिला के एक हज़ार अड़तीस पदों पर भर्ती है। आवेदन आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। चयन प्रक्रिया में केवल आपका रिटन एग्जाम होगा, लिखित परीक्षा। सैलरी पैंतालीस हज़ार से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये महीना मिल रही है। ऑल इंडिया की जॉब है। एज लिमिट जो है कम से कम अठारह साल है, अधिकतम पच्चीस साल है। आयु सीमा में छूट भी है। Application fees general OBC EWS के लिए पाँच सौ है, S C S T P W और फीमेल्स के लिए ढाई सौ है। पेमेंट आपको ऑनलाइन करना है। क्वालिफिकेशन में टेन प्लस टू, बारहवीं पास, डिप्लोमा, डिग्री पास, सभी क्वालिफाइड कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इसके आवेदन जो है एक अक्टूबर से तीस अक्टूबर तक चलेंगे। यह लिंक अप्लाई करने का और यहाँ से आप जो है नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। हर एक स्टेट के अलग अलग नोटिफिकेशन यहाँ पर दिए गए हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं दिल्ली का नोटिफिकेशन आपके सामने है। अलग अलग लोकेशन से जहाँ से भी आप रहते हैं, मान लीजिए आप राजस्थान में रहते हैं तो राजस्थान का नोटिफिकेशन भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। राजस्थान का नोटिफिकेशन ये रहा, ठीक है। तो यहाँ से आप अलग अलग स्टेट के नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं। पोस्ट वाइज यहाँ पर विस्तार से जानकारी दे रखी है, क्वालिफिकेशन क्या है, सैलरी कितनी मिलेगी, एज लिमिट क्या है, सारी जानकारी दे रखी है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं समाज कल्याण विभाग की नई भर्ती के बारे में। तो समाज कल्याण विभाग जिसे हम कहते हैं सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट, ठीक है, यहाँ से भर्ती आ चुकी है। पद जो है क्लर्क के हैं, assistant teacher, nurse, librarian, supervisor, computer operator, case worker, helper, security guard और ड्राइवर, काफ़ी सारे पद हैं। आवेदन ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं, मल्टीपल जॉब से, ऑल इंडिया की भर्ती है। उम्र सीमा जो है अठारह से पैंतालीस साल रखी गई है और आयु सीमा में छूट भी है। वहीं चयन प्रक्रिया में केवल आपका इंटरव्यू होगा, आपकी कोई भी परीक्षा नहीं होगी। सैलरी बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ, ये बेसिक पे स्केल है आपका। इसके अलावा आपको ग्रेड पे भी मिलेगा, तो लगभग आप ये मान के चलिए पैंतीस हज़ार से चालीस हज़ार रुपये महीना आपको सैलरी मिल रही है। एप्लीकेशन फीस बिल्कुल फ्री है, चाहे जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी किसी भी श्रेणी में आप आते हैं तो आप बिल्कुल फ्री में अप्लाई कर सकते हैं।
क्वालिफिकेशन योग्यता की बात की जाए तो कक्षा आठवीं से दसवीं पास, बारहवीं पास और ग्रेजुएट पास, ये सभी योग्यधारी अभ्यर्थी जो है आवेदन कर सकते हैं। अब बात करते हैं आवेदन कब से कब तक चलेंगे, तो आवेदन पहले से शुरू हो चुके हैं। अंतिम तिथि जो है लास्ट डेट बारह October 2023 है। यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, नोटिफिकेशन को डाउनलोड भी कर सकते हैं। वहीं दोस्तों एक और नई भर्ती निकाली गई है एनसीएल की तरफ से। अगर अभी तक आपने अप्लाई नहीं किया है तो आज ही अप्लाई कीजिएगा। एनसीएल यानी कि नॉर्थर्न कोलफील्ड लिमिटेड एनसीएल की तरफ से आ चुकी है नई भर्ती। इस साल 2023 की है बड़ी भर्ती। 1140 पदों पर नोटिफिकेशन जारी किया गया है। यहाँ जो पद हैं वो है welder, electrician, fitter, motor mechanic, काफ़ी सारे पद हैं। आवेदन ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। एनसीएल की जॉब लोकेशन है ऑल इंडिया की, ऑल इंडिया के सभी कैंडिडेट्स मेल और फीमेल अप्लाई कर सकते हैं। उम्र सीमा जो है अठारह से छब्बीस साल है, आयु सीमा में छूट है। आवेदन शुल्क बिल्कुल फ्री है। योग्यता में कक्षा दसवीं, बारहवीं और आईटीआई पास अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। इसके आवेदन जो है पाँच October से पंद्रह October तक चलेंगे, यानी कि पंद्रह October इसकी लास्ट डेट है, अप्लाई कीजिएगा। यहाँ से आपको क्लिक करना है, आपके सामने नोटिफिकेशन आ जाएगा, जिसे आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है, समझना है, अच्छे से अप्लाई करना है। कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं। दोस्तों रोजाना इसी प्रकार सरकारी भर्तियों की जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, Sarkari Today News dot com पर। यहाँ पर आपको सबसे पहले भर्ती की जानकारी दी जाती है। और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।